हरे कृष्ण। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ग्रंथराज shrimad bhagavatam महापुराण की जय। shrimad bhagavatam पहला स्कंद अध्याय 10, जिसका शीर्षक है द्वारिका के लिए भगवान श्री कृष्ण का प्रस्थान। शौनक उवाच हत्वा स्वरिक्थस्पृथ आततायिनो युधिष्ठिरो धर्मभृतां वरिष्ठ। साहानुजय प्रत्यवरुद्ध भोजन कथं प्रवृत्त किमकारशीत्तत। शौनक मुनि ने पूछा, जो महाराज युधिष्ठिर की वैद्य पैतृक संपत्ति को छीनना चाहते थे, उन शत्रुओं का वध करने के बाद महात्मन धर्मात्मा युधिष्ठिर ने अपने भाइयों की सहायता से अपनी प्रजा पर किस प्रकार से शासन चलाया। निश्चित ही वे अपने साम्राज्य का उपभोग मुक्त होकर अनियंत्रित चेतना से नहीं कर सके। सूत उवाच वंशं कुरुर्वंशदावाग्निनिर्हितं संरोहयित्वा भवभावनो हरि। निवेशयित्वा निजराज ईश्वरो युधिष्ठिरं प्रीतमना बभूवः। सूत गोस्वामी ने कहा, विश्व के पालनकर्ता भगवान श्री कृष्ण महाराज युधिष्ठिर को उनके साम्राज्य में पुनः प्रस्थापित करके एवं क्रोध की दावाग्नि से विनष्ट हुए कुरुवंश को पुनरुज्जीवित करके अत्यंत प्रसन्न हुए। निशम्य भीष्मोक्तमथाच्युतोक्तं प्रवृत्तविज्ञानविधूतविभ्रमा शशासगामेन्द्र इव जिताश्रय परिध्युपान्तामनुजानुवर्तित।
भीष्मदेव तथा अच्युत भगवान श्री कृष्ण ने जो कुछ कहा था, उससे प्रबुद्ध होकर महाराज युधिष्ठिर परिपूर्ण ज्ञान विषयक मामलों में व्यस्त हो गए, क्योंकि उनके सारे संदेह दूर हो चुके थे। इस प्रकार उन्होंने पृथ्वी तथा सागरों पर राज्य किया और उनके छोटे भाई उनका साथ देते रहे। कामं ववर्ष पर्जन्य सर्वकामदुगामहि सिषिचुः स्म व्रजान् गाव पयसोधस्वतीर्मुदा। महाराज युधिष्ठिर के राज्य में मनुष्यों को जितना भी पानी चाहिए था, बादल उतना ही पानी बरसाते थे और पृथ्वी मनुष्यों की सारी आवश्यकताओं की पूर्ति पर्याप्त मात्रा में करती थी। दूध से भरे थनों वाली तथा प्रसन्न चित्त गौवें अपने दूध से चरागाही को सिक्त करती रहती थीं। नद्यः समुद्रा गिरयः स वनस्पतिविरुध फलन्त्योषधयः सर्वा काममन्वितु तस्य वै। प्रत्येक ऋतु में नदियाँ, समुद्र, पर्वत, जंगल, लताएँ तथा कारगर औषधियाँ प्रचुर मात्रा में राजा को अपना अपना कर चुकता करती थीं। नाधयो व्याधयः क्लेशा देवभूतात्महेतव अजातशत्राव भवन् जन्तूनां राज्ञि कर्हि चेत्। चूँकि राजा का कोई शत्रु ना था, अतएव सारे जीव किसी भी समय मानसिक क्लेश, रोगों या अत्यधिक ताप या शीत से विचलित नहीं थे। उषित्वा हास्तिनपुरे मासान् कतिपयान् हरि सुहृदां च विशोकाय स्वसुश्च प्रियकाम्यया। श्रीहरि अपने संबंधियों को सांत्वना देने तथा अपनी बहन सुभद्रा को प्रसन्न करने के लिए कुछ महीने हस्तिनापुर में रहे। आमन्त्र्य चाभ्यनुज्ञातः परिष्वज्याभिवाद्यतम् आरुरोह रथं केश्चित् परिष्वक्तोऽभिवादित।
तत्पश्चात जब भगवान ने प्रस्थान करने की अनुमति मांगी और राजा ने अनुमति दे दी तो भगवान ने महाराज युधिष्ठिर के चरणों में नतमस्तक होकर प्रणाम किया और राजा ने उनको गले लगा लिया। इसके बाद अन्यों द्वारा गले मिलने एवं नमस्कृत होकर वे अपने रथ पर आरूढ़ हुए। सुभद्रा द्रौपदी कुंती विराटतनया तथा गान्धारी धृतराष्ट्रश्च युयुत्सर्गौतमी यमो वृकोदरश्च धौम्यश्च स्त्रियो मत्स्यसुतादय न सेहिरे विमुह्यन्तो विरहं शार्ङ्गधन्वना। उस समय सुभद्रा, द्रौपदी, कुंती, उत्तरा, गांधारी, धृतराष्ट्र, युयुत्सु, कृपाचार्य, नकुल, सहदेव, भीमसेन, धौम्य तथा सत्यवती सभी मूर्छित से हो गए, क्योंकि भगवान कृष्ण का वियोग सह पाना उन सबों के लिए असंभव था। सत्संगान्मुक्तदुःसङ्गो हातुं नोत्सहते बुध कीर्त्यमानं यशो यस्य सकृत्ताकर्णरोचन। तस्मिन्न्यस्तधियः पार्था सहेरन् विरहं कथं दर्शनस्पर्शसल्लाप शयनासनभोजन। वह बुद्धिमान जिसने शुद्ध भक्तों की संगति से परमेश्वर को समझ लिया है और भौतिक कुसंगति से अपने को छुड़ा लिया है, वह भगवान के यश को सुनने से चूकेगा नहीं। उसने चाहे उनके विषय में एक ही बार क्यों न सुना हो, तो भला पांडव उनके वियोग को कैसे सह पाते, क्योंकि वे उनसे घनिष्ठता पूर्वक संबंधित थे। वे उन्हें साक्षात अपने समक्ष देखते थे, उनका स्पर्श करते थे, उनसे बात करते थे और उन्हीं के साथ सोते, उठते, बैठते तथा भोजन करते थे। सर्वे ते निमिषैरक्षै तमनुद्रुतचेतस वीक्षन्तः स्नेहसम्बन्धा विचेलुस्तत्र तत्र। उन सबके हृदय उनके आकर्षण रूपी पात्र में द्रवित हो रहे थे। वे उन्हें अपलक नेत्रों से देख रहे थे और स्नेह बंधन में बांधकर व्यग्रता से इधर उधर मचल रहे थे। न्यरुन्धन् उद्गलद्बाष्पम् उत्कण्ठया देवकी सुते निर्यात्यगारान्नो भद्रम् इति स्यात् बान्धवस्त्रिया।
सगी संबंधी अर्थात नातेदार स्त्रियाँ जिनके नेत्रों से कृष्ण के लिए व्याकुलतावश अश्रुधारा निकल रही थी, महल से बाहर आ गई। वे बड़ी मुश्किल से अपने आँसू रोक पाई। उन्हें भय था कि प्रस्थान के अवसर पर आंसुओं से अपशगुन हो सकता है। मृदंग शंख भैर्यश्च वीणा पणवगोमुखा धुन्धुर्यानककण्ठाध्या नेदुर्दुन्दुभयस्तथा। हस्तिनापुर के राजमहल से भगवान के प्रस्थान समय उनके सम्मान में विभिन्न प्रकार के ढोल यथा मृदंग, ढोल, नगारे, धुंधुरी तथा धुंधुभी एवं तरह तरह की वंशियाँ, वीणा, गोमुख और भेरियाँ एक साथ बज उठी। प्रसाद शिखरारूढ़ा कुरु नार्यो दिदीक्षया ववृषु कुसुमय कृष्णं प्रेम वीडास्मतीक्षणा। भगवान को देखने की प्रेममयी इच्छा से कुरुओं की राजवंश स्त्रियाँ राजमहल की छत पर चढ़ गईं और स्नेह तथा लज्जा से युक्त हंसती हुई भगवान पर पुष्पों की वर्षा करने लगी। सितातपत्रं जग्राह मुक्ताधाम विभूषितं रत्नदण्डं गुडाकेश प्रिय प्रियतमस्यः। उस समय महान योद्धा तथा निद्रा को जीतने वाले अर्जुन ने, जो परम प्रिय भगवान का घनिष्ठ मित्र था, एक छाता ले लिया, जिसका हत्था रत्नों का था और जिसमें मोतियों की झालर लगी थी। उद्धवः सात्यकिश्चैव व्यजने परमाद्भुते विकीर्यमाणः कुसुमे रेजे मधुपति पथि। उद्धव तथा सात्यकी अलंकृत पंखों से भगवान पर पंखा चलने लगे और मधु के स्वामी कृष्ण ने बिखरे हुए पुष्पों पर आसीन होकर उन्हें मार्ग पर चलने के लिए आदेश दिया। अश्रूयन्ताशिषः सत्या तत्र तत्र द्विजेरिता नानुरूपानुरूपस्य निर्गुणस्य गुणात्मनः। जहाँ तहाँ यही सुनाई पड़ रहा था कि कृष्ण को दिए गए आशीर्वाद ना तो उनके उपयुक्त हैं न अनुपयुक्त, क्योंकि वे सब उन परम पुरुष के लिए थे जो इस समय मनुष्य की भूमिका निभा रहे थे। अन्योन्यमासीत् संजल्प उत्तम श्लोकचेतसां कौरवेन्द्रपुरीस्त्रीणां सर्वश्रुति मनोहर।
चुने हुए छंदों से जिनकी स्तुति की जाती है, ऐसे भगवान के दिव्य गुणों के विचार में डूबी हस्तिनापुर के सभी घरों की छतों पर चढ़ी हुई स्त्रियाँ उनके विषय में बातें करने लगी। ये बातें वैदिक स्तोत्रों से कहीं अधिक आकर्षक थीं। स वै किलायं पुरुषः पुरातनो य एक आसीद विशेष आत्मनि। अग्रे गुणेभ्यो जगदात्मनीश्वरे निमीलितात्मन् निशिसुप्तशक्तिषु। वे कहने लगी, जैसा हमें निश्चित रूप से स्मरण है, यही है वे जो आदि परमेश्वर हैं। प्रकृति के गुणों की व्यक्त सृष्टि के पूर्व वे ही अकेले विद्यमान थे। चूँकि वे परमेश्वर हैं, अतएव सारे जीव उन्हीं में लीन होते हैं। मानो रात्रि में सोए हुए हों और उनकी शक्ति रुक गई हो। स एव भूयो निजवीर्यचोदितां स्वजीवमायां प्रकृतिं सिसृक्षतीम् अनामरूपात्मनि रूपनामनि। वेदेत् समानो नु ससार शास्त्रकीर्त। तब भगवान ने अपने अंश स्वरूप जीवों को नाम तथा रूप प्रदान करने की इच्छा से उन्हें भौतिक प्रकृति के मार्गदर्शन के अंतर्गत कर दिया। उनकी ही अपनी शक्ति से भौतिक प्रकृति को पुनः सृष्टि करने के लिए अधिकृत कर दिया गया है। स वा अयं यत् पदमत्र सूरयो जितेन्द्रियानिर्जितमातरिश्वना। पश्यन्ति भक्त्युत्कलितामलात्मना नन्वेष सत्त्वं परिमाष्टुमर्हति। ये वे ही पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान हैं, जिनके दिव्य रूप का अनुभव बड़े बड़े भक्तों द्वारा किया जाता है, जो सुदृढ़ भक्ति द्वारा तथा जीवन एवं इंद्रियों पर पूर्ण संयम द्वारा भौतिक चेतना से पूर्ण रूप से विशुद्ध हो चुके हैं तथा अस्तित्व को विमल बनाने का यही एकमात्र मार्ग है।
स वा अयं
गीतसत्कथो वेदेषु गुह्येषु च गुह्यवादिभिः। य एक ईशो जगदात्मलीलया सृजत्यवत्यत्ति न तत्र सज्जते। हे सखियों, यहाँ पर वही भगवान हैं जिनकी आकर्षक तथा गोपनीय लीलाओं का वर्णन बड़े बड़े भक्तों द्वारा वैदिक साहित्य के गुह्यतम अंशों में हुआ है। वे ही भौतिक जगत की सृष्टि करने वाले, पालन करने वाले तथा संहार करने वाले हैं, फिर भी वे उससे अप्रभावित रहते हैं। यदा ह्यधर्मेण तमो धियो नृपा जीवन्ति तत्रैष हि सत्त्वतः किलम्। दत्ते भगं सत्यमृतं दयां यशो भवाय रूपाणि ददद् युगे युगे। जब भी राजा तथा प्रशासक तमोगुण में स्थित पशुओं की तरह रहते हैं तो भगवान अपने दिव्य रूप में अपनी परम शक्ति सत्य ऋत को प्रकट करते हैं, श्रद्धालुओं पर विशेष दया दिखाते हैं, अद्भुत कार्य करते हैं तथा विभिन्न कालों तथा युगों में आवश्यकता अनुसार विभिन्न दिव्य रूप प्रकट करते हैं। अहो अलं श्लाघ्यतमं यदुकुलम्, अहो अलं पुण्यतमं मधुर्वनम्। यदेश पुंसां ऋषभश्रियः पति स्वजन्मना चङ्क्रमणेन चाञ्चति। ओहो, यदुवंश कितना यशस्वी है और मथुरा की भूमि कितनी पुण्यमयी है, जहाँ समस्त जीवों के परम नायक लक्ष्मीपति ने जन्म लिया और अपने बचपन में विचरण किया है। अहो बत स्वर यशसस्तिरस्करी कुशस्थली पुण्ययशस्करी भुवा। पश्यन्ति नित्यं यदनुग्रहेषितं स्मृतावलोकं स्वपतिं स्म यत्प्रजा। निस्संदेह ये कितना आश्चर्यजनक है कि द्वारिका ने स्वर्ग के यश को पिछाड़ कर पृथ्वी की प्रसिद्धि को बढ़ाया है। द्वारिका के निवासी उनके प्रिय स्वरूप में समस्त जीवों के आत्मा कृष्ण का सदैव दर्शन करते हैं। भगवान उन पर दृष्टिपात करते हैं और अपनी मुस्कान भरी चितवन से उन्हें कृतार्थ करते हैं।
नूनं व्रता स्नानहुता दिनेश्वर। समर्चितो ह्यस्य गृहीतपाणिभिः। पिबन्ति या सख्यधरा मृतं मुहुर्व्रजस्त्रियसं मुमुहुर्यदाशय। हे सखियों, तनिक उनकी पत्नियों के विषय में सोचो, जिनके साथ उनका पाणी ग्रहण हुआ था। उन्होंने कैसा व्रत, स्नान, यज्ञ तथा ब्रह्मांड के स्वामी की सम्यक पूजा की होगी, जिससे वे सब उनके अधरामृत का निरंतर आस्वादन चुंबन द्वारा कर रही हैं। ब्रजभूमि की बालाएँ ऐसी कृपा की कल्पना से ही प्रायः मूर्छित हो जाती होंगी। या वीर्यशुल्केन हृता स्वयंवरे प्रमथ्य चैद्य प्रमुखान् हि शुष्मिणा। प्रद्युम्न साम्बाम्बसुता दयोपरा। याश्चाहृता भौमवदे सहस्त्रश। उन पत्नियों से संतानें हैं, प्रद्युम्न, सांब, अम्ब इत्यादि। उन्होंने शिशुपाल के नायकत्व में आए हुए अनेक शक्तिशाली राजाओं को हराकर रुक्मिणी, सत्यभामा तथा जाम्बवती जैसी स्त्रियों का उनके स्वयंवर समारोह से बलपूर्वक अपहरण किया था। उन्होंने भौमासुर तथा उनके हज़ारों सहायकों का वध करके अन्य स्त्रियों का भी अपहरण किया था। ये सारी स्त्रियाँ धन्य हैं। एता परं स्त्रीत्वमापास्तपेशलं नीरस्तशौचं बत साधु कुर्वते। यासां गृहात् पुष्करलोचनः पते न जात्वपेत्या रीतिभिर्हृदि स्पृशन्। इन सारी स्त्रियों ने व्यक्तित्व तथा शुद्धि से विहीन होते हुए भी अपने जीवन को धन्य किया। उनके पति कमल नयन भगवान ने उन्हें घर में कभी अकेले नहीं छोड़ा। वे उन्हें बहुमूल्य भेंट प्रदान करके उनके हृदयों को प्रसन्न बनाते रहे।
एवं विदा गदन्तीनां स गिरपुरयोषितां निरीक्षणेनाभिनन्दन् सस्मितेन ययो हरि। राजधानी हस्तिनापुर की स्त्रियाँ अभी उनका अभिनंदन कर ही रही थीं और इस प्रकार से बातें चला रही थीं कि भगवान ने मुस्कुराते हुए उनकी बधाइयाँ स्वीकार की और उन पर अपनी कृपा दृष्टि डालते हुए नगर से प्रस्थान किया। अजातशत्रु पृतनां गोपीथाय मधुदिश परेभ्य शंकितस्नेहात् प्रायुङ्क्त चतुरांगिणी। यद्यपि महाराज युधिष्ठिर का कोई शत्रु न था तो भी उन्होंने असुरों के शत्रु भगवान श्री कृष्ण के साथ जाने के लिए चतुरांगणी सेना, घोड़ा, हाथी, रथ, पैदल सेना लगा दी। शत्रु से बचाओ और भगवान से स्नेह के कारण महाराज ने ऐसा किया। अथ दूरागतान् शौरी कौरवान् विरहातुरान् सन्निवर्त्य दृढं स्नग्धान् प्रायात् स्वनगरीं प्रिय। भगवान कृष्ण के प्रति प्रगाढ़ स्नेहवश कुरुवंशी पांडव उन्हें विदा करने के लिए उनके साथ काफी दूर तक गए। वे भावी विछोह के विचार से अभिभूत थे, किंतु भगवान ने उनसे घर लौट जाने का आग्रह किया और स्वयं अपनी प्रिय संगियों के साथ द्वारिका की ओर रवाना हुए। कुरुजांगल पाञ्चालान् शूरसेनान् सयामुनान् ब्रह्मावर्तं कुरुक्षेत्रं मत्स्यान् सारस्वतानथ। मरुधन्वमतिक्रम्य सौवीराभीरयोपरान् आनर्तान् भार्गवोपागात् शान्तवाहो मनाग् विभु। हे शौनक, तब भगवान कुरुजांगल, पांचाल, शूरसेन, यमुना के तटवर्ती प्रदेश, ब्रह्मावर्त, कुरुक्षेत्र, मत्स्या, सारस्वता, मरु प्रधान तथा जल के अभाव वाले भाग से होते हुए आगे बढ़े। इन प्रांतों को पार करने के बाद वे सौवीर तथा आभीर प्रांत पहुँचे और अंत में इन सब के पश्चिम की ओर स्थित द्वारिका पहुँचे। तत्र तत्र हि तत्रत्यैर्हरिप्रत्युद्धता सायं भेजे दिशं पश्चात् गविष्टो गां गतस्तदा। इन प्रांतों से होकर यात्रा करते समय उनका स्वागत किया गया, पूजा की गई और उन्हें विविध भेंटें प्रदान की गईं। संध्या समय सारे स्थानों में संध्याकालीन अनुष्ठान कृत्य करने के लिए भगवान अपनी यात्रा स्थगित करते। सूर्यास्त के बाद नियमित रूप से ऐसा किया जाता। इस प्रकार श्रीमद् भागवत के प्रथम स्कंद के अंतर्गत द्वारिका के लिए भगवान श्री कृष्ण का प्रस्थान नामक दसवां अध्याय समाप्त हुआ। यदि आपको मेरा ये प्रयास अच्छा लगा हो तो लाइक अवश्य कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे अवश्य उत्साह दीजिए ताकि मैं आगे भी shrimad bhagvatam के समस्त अध्यायों का पाठ करके आप सबको इन अमृत रूपी वचनों से कृतार्थ कर सकूं। आप सबका बहुत बहुत आभार। मेरे लिए प्रार्थना अवश्य कीजिएगा कि मैं अपनी सेवा और साधना को अच्छे से कर सकूं। हरे कृष्णा। जय श्रील प्रभुपाद।